आगया हूँ मैं आगया हूँ बिल्कुल चिंता मत करूँ ठीक है सर्वे भी हो चुका बिल्कुल चिंता मत करूँ आपके परिवार के सदस से आचिके आपकी चिंता पूरी कर रहे हैं मैंने सर्वे भी करा दिया बिल्कुल चिंता मत करो अमा इसा मत करो मैं आगया हो तुम चिंता मत करो ना चलो तो चलो प्रिदे करको आने ते निर्देश ने लूह में रहें है पिछले अने तीस साल पे चाली साल में नीय हुआ है जिक चिंटा मत्तर हो आगे हूँ मैं आपका हूँ है अभी मैं वहां जा रहा हूँ पाहडा जी आप में से दो-तीन लोग हूँ है या जिव और वहां आप सुन लेना में क्या खेह रहा हूं आप लोगों सबको संतुष्टी भी हो जाएगी तो आप के साथ खड़ा है ठीक है एक मेर साथ देख ले तो आप पेसे एक दो लोग हुआ आजा रहा है प्रदान मंत्री जी की योजना के तहक जो करोणा काल में शिरुवात हुई थी गरीब कल्यान अन्न योजना जहां असी करोड गरीबों को पूरे देश में मुफ्त में अनाज और राशन पहुचाने का कार्य हुआ था मैं प्रशासन और कलेक्साप से निविदन करूँगा कि इन गरीबों को बहटा गाट में थोड़ा अधिरिक्त राशन और अनाज पहुचाने का कार्य प्रशासन के दुआए हमारे हम जब फसल का नुपसान होता है तब अगर हम उसे पॉर्टल पे डालते हैं तो जिस किसान ने किसान क्रेडिट कार्ड के अधार पर रड़ दिया है उसे उस फसल की भीमा राशी भी मिलते हैं तो कृपा करके प्रशासन से मैं निविदन करूँगा कि हमारे किसानों को मदद कर लें ताकि उस किसान क्रेडिट पॉर्टल पर रिखांकित कर लें कितना नुकसान हुआ है ताकि वो भीमा राशी भी मेरे किसानों को मिल पाए ये मेरा दूसरा निविदन और मेरा तीसरा निविदन कि बैटा गाट में किसी प्रधान शेत्र तो है यह जादा करके हमारे अंददा आता है रहते हैं पर बैटा गाट में हमारे कुछ श्रमिक भी रहते हैं और ये इतने बड़े बड़े ओले गिरे हैं जो अभी हमारे एक दादा कह रहे थे कि दो किलो साथ सो ग्राम साथ ओले के कि उनके टप्रे भी पूने फून रूप से नश्ट हो गया तो जिन श्रमिकों के टप्रे नश्ट हुए हैं थोड़ा मदद प्रशास्त से भी उनके टप्रे लिए ये शायद पहली बार है